नमस्कार दोस्तों, आज की चर्चा बहुत ही आम है और वो है बिग बॉस 12 को लेकर, जो कि आप डेली देखते हैं कलर्स टीवी पर। तो इसमें हमें डेली अलग-अलग चीज़ों का तड़का देखने को मिलता है। काफ़ी ज़्यादा एंटरटेनमेंट है ये शो। तो इस चीज़ को लेकर एक न्यूज़ हमारे सामने आई है। इस हफ्ते Shoaib Ibrahim शो में बन सकते हैं पैनलिस्ट। कलर्स टीवी के मशहूर रियलिटी शो बिग बॉस 12 अपने शो में हर वक्त कुछ अलग करने के लिए जाना जाता है। हाल ही में ऐसी खबरें भी हैं कि शो की गिरती टीआरपी को ध्यान में रखते हुए मेकर्स इस बार कुछ अलग करने वाले हैं। जी हाँ, ऐसी खबरें हैं कि इस बार बिग बॉस के पैनलिस्ट में एक ऐसे इंसान की एंट्री होगी जिसका संबंध घर के अंदर रह रही एक अहम महिला से होगा, और वो है dipika kakar. टीवी अभिनेत्री की मशहूर अभिनेत्री dipika kakar से। इस हफ्ते शो में दीपिका के पति Shoaib Ibrahim पैनलिस्ट के तौर पर बिग बॉस के घर में नजर आएंगे। शोएब कंटेस्टेंट और उनके प्रदर्शन का विश्लेषण करते हुए नजर आएंगे। बिग बॉस के एक्स कंटेस्टेंट हिना खान, शिल्पा शिंदे और हितेन तेजवानी उनसे पहले घर के बतौर पैनलिस्ट शो में हिस्सा लेते हुए हमें नजर आए थे। अब देखना होगा कि शोएब के आने के बाद दीपिका का कैसा रिएक्शन हमें देखने को मिलता है। इस हफ्ते बिग बॉस के घर में खेले गए टास्क में sreesanth को छोड़ दिया जाए तो बाकी कोई भी कंटेस्टेंट दीपिका का साथ देते हुए नजर नहीं आया। अब दीपिका का बचाव करते हुए उनके पति शोएब सामने आए हैं। शोएब ने दीपिका का बचाव करते हुए एक बयान दिया है। उस बयान में उन्होंने कहा कि लोग उसे टारगेट कर रहे हैं क्योंकि ये गेम ही कुछ ऐसा है। डिप्लोमेटिक होना बुरी बात नहीं है, हम गेम में बने रहने के लिए डिप्लोमेटिक होना पड़ता है। जितना दीपिका रोएगी उतनी ज्यादा मजबूत होकर वह सामने आएगी। और शोएब ने आगे कहा कि दीपिका पर आरोप लग रहे हैं कि वो फेक हैं, पर सच ये है कि वह बिना वजह किसी से भी लड़ाई नहीं कर रही हैं। सब उसे बहू बोलते हैं तो इसका मतलब ये नहीं कि वो ऐसी नहीं है। उनका कैरेक्टर, वो रियल कैरेक्टर उनका वही है। तो लोग जो उन्हें टारगेट कर रहे हैं तो दूसरी तरफ वो उसे मजबूत कर रहे हैं। और हमेशा मैं दीपिका के साथ हूं। तो देखते हैं जब शोएब की एंट्री होती है बिग बॉस के घर में तो दीपिका का रिएक्शन क्या होता है और जो बाकी के कंटेस्टेंट हैं उनका क्या रिएक्शन होता है, तो ये हम जल्द देखेंगे। Thank you so much, keep watching Todez for more videos और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।